हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम बनाएंगे फैब्रिक पट्टी और लेस के साथ एकदम नया और बहुत ही खूबसूरत सा Palazzo Pant design. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम फैब्रिक पट्टी बना के तैयार करेंगे, जिसके लिए मैंने ये कपड़ा लिया है और इसकी उल्टी साइड में मैंने कैनवास पेपर चिपका लिया है प्रेस से। इसकी चौड़ाई लगभग मैंने सवा से डेढ़ इंच रखी है। दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर बीच सेंटर से ऐसे फोल्ड करके इसकी खुले वाली साइड पे हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये मैंने इसकी खुले वाली साइड पे सिलाई लगा ली है। अब हम इसमें से तीन तीन इंच के पीस कट करेंगे। ये देखिए, तो देखिए इस तरीके से मैंने तीन तीन इंच के पीस कट कर लिए हैं। अब इनको हम एक साइड में रख देंगे। ये मैंने न्यूज़पेपर लिया है, इसकी चौड़ाई मैंने यहाँ पे तीन इंच ली है और इसकी दोनों साइड पे मैंने सीधी सीधी मार्किंग की है। बीच सेंटर में जो गैप है वो मैंने दो इंच का लिया है। अब हम इस तरीके से रखेंगे और इन पे सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, अब हम इसी तरीके से दूसरी साइड पे भी सिलाई लगा लेंगे। तो ये मैंने इसमें दोनों साइड पे सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद देखिए मैंने ये फैब्रिक पट्टी ली है, जिसकी चौड़ाई मैंने दो इंच ली है। अब ऐसे रखेंगे डिज़ाइन को उल्टा और जो हमने पहले सिलाई लगाई है उस सिलाई को दबाते हुए हमने ये सिलाई लगा लेनी है। अब हम इसको ऐसे करेंगे और यहाँ पे ऐसे मोड़ते हुए हम इस पे सिलाई लगाएंगे। तो पहले हम इसमें से न्यूज़पेपर को निकाल देंगे और ऐसे हम इसकी किनारी पे सिलाई लगा लेंगे। अब इसके बाद में हम इसको अपने प्लाजो के ऊपर अटैच करेंगे। तो प्लाजो की सीधी साइड लेंगे और डिज़ाइन को हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे। और यहाँ पे भी जो हमने पहले सिलाई लगाई है उस सिलाई को हल्का सा दबाते हुए हमने सिलाई लगानी है। तो ये लीजिए, यहाँ पर भी मैंने सिलाई लगा ली है। अब हम इस पे यहाँ पे फिनिशिंग वाली सिलाई लगाएंगे।
और इसके बाद में मैं इस पे यहाँ पे ये लेस अटैच करूँगी। आपके पास इस तरह की लेस नहीं है तो आप कोई दूसरे डिज़ाइन की लेस भी लगा सकते हैं, या फिर नीचे आप ट्रायंगल भी लगा सकते हैं इसमें, फैब्रिक ट्रायंगल, वो भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। मेरे पास ये लेस है तो मैं ये अटैच कर रही हूँ। तो ये अटैच करने के बाद में ये डिज़ाइन कुछ इस तरीके से रेडी हो जाता है। अब हम इसमें से इस पेपर को निकाल देंगे। ये पेपर निकालने के बाद में हमारा जो डिज़ाइन है बन के रेडी हो जाता है। आप देख सकते हो कितना सुंदर और ब्यूटीफुल बन के हमारा ये डिज़ाइन रेडी हो गया है। तो आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है कमेंट्स करके बताइएगा ज़रूर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरी हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते, दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you.